हेलो गाइस, कई बार ऐसा होता है कि हम कोई डिश बनाने का प्लान बनाते हैं और अटक जाते हैं क्योंकि उसकी रेसिपी में लिखा हुआ होता है कंडेंस्ड मिल्क का यूज करना, वो हमारे पास होता नहीं है और बाज़ार में काफ़ी महंगा मिलता है। तो ये थिक और क्रीमी कंडेंस्ड मिल्क हम घर में भी बना सकते हैं बड़ी आसानी से। कंडेंस्ड मिल्क बनाने के लिए मैंने आधा लीटर दूध को गैस पे चढ़ा के बॉईल होने के लिए रख दिया है। दूध आप कोई सा भी ले सकते हैं, चाहे वह लेफ्ट ओवर दूध हो या टोन्ड मिल्क हो या फुल क्रीम, जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप ले सकते हैं। इसको हम तुरंत तुरंत चलाना भी शुरू कर देंगे और साथ ही डाल देंगे हम 200 ग्राम चीनी। गाइज, दूध चढ़ाने के तुरंत बाद ही हम चीनी को भी डाल देंगे ताकि हमारी चीनी दूध में अच्छा से कैरेमलाइज हो जाए। और एक बात का हमें और ध्यान रखना पड़ेगा कि गैस पर दूध चढ़ाने के बाद हम दूध को बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं, उसे कंटिन्यूअसली हिलाएंगे ताकि हमारे दूध में कोई मलाई ना आए और न हमारा दूध नीचे तले में लगे। ये दो चीज़ का हमें विशेषकर ध्यान रखना पड़ेगा। और चीनी हम साथ में डाल देंगे तो वो कैरेमलाइज होकर के एक अच्छा टेक्सचर दे देगी। दूध में धीरे-धीरे उबाल आएगा तो हमें इस बात का भी प्रिकॉशन रखना होगा कि दूध उबल करके बाहर न गिरे। आप देख रहे हैं कि मेरा दूध ऊपर की तरफ उठते जा रहा है पर नीचे नहीं आ रहा है। रीज़न उसका ये है कि मैंने दूध को उबालने के लिए एक खुले पैन की कढ़ाई ली है और थोड़ी वो बड़ी भी साइज़ की ली है ताकि दूध उबले तो नीचे हमारी कढ़ाई से या पैन से निकल करके बाहर ना आए। और हम इसको कंटिन्यूअस चलाते जाएंगे, उससे भी दूध को नीचे निकलने में रोक लग जाती है, दूध हमारा कढ़ाई के अंदर ही रह जाता है। दूध को हमें पकाते पकाते गाढ़ा एक क्रीमिट सा टेक्सचर दे देना है। इसमें कम से कम 15 से 20 मिनट लग जाएंगे, लेकिन हमें अपने हाथ को रोकना नहीं होगा। हाँ, गैस की आंच को हम अपनी सुविधा अनुसार लो टू मीडियम या मीडियम टू हाई कर सकते हैं। हम दूध को इस प्रकार चलाते हुए पकाते जाएंगे। आप एक बार ये भी फील करेंगे कि जब हमने चीनी डाली तो दूध हमारा थोड़ा पहले से पतला होने लग जाता है। रीज़न कि चीनी भी अपना पानी छोड़ती है, लेकिन जब थोड़ी देर पकेगी तो दूध धीरे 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 गाढ़ा होते जाएगा। फ्रेंड्स, बाज़ार का जब हम कंडेंस्ड मिल्क लेते हैं तो उसमें बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स भी डाले हुए होते हैं और काफ़ी महंगा भी आता है। जबकि घर में बनाना इतना आसान है कि 15 से 20 मिनट में हमने कोई रेसिपी प्लान की हो और तुरंत तुरंत हम बना भी सकते हैं और बड़े सस्ते में बन जाता है। मात्र देखिए 30 से 40 रुपये की सारा इंग्रेडिएंट्स लगेगा और हमारा एक बड़ा डिब्बा जो बाज़ार में मिलता है ना कंडेंस्ड मिल्क का, वो वाला बन करके तैयार हो जाएगा।
आप देख पा रहे हैं कि दूध मेरा काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और अब ये ऑलमोस्ट थिक है क्योंकि स्टेपुला में ये थोड़ा स्टिकी हो रहा था। तब मैंने क्या किया है, एकदम एक चुटकी मात्र डाल दिया है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने से इसमें थोड़े से झाग ऊपर की तरफ आपको उठते हुए नज़र आएंगे। इससे हमारे इस condensed milk में एक क्रीमी टेक्सचर आएगा। हाँ, गैस की आंच को हमें बेकिंग सोडा डालने के तुरंत बाद ही बंद कर देनी है, लेकिन हमें अपने स्टेपुला को लगातार चलाते हुए रहना है ताकि दूध के ऊपर में कोई भी मलाई न जमे। और ये तब तक करना है जब तक कि दूध हमारा रूम टेम्परेचर पर नहीं आ जाता है। और फ्रेंड्स, अगर कोई कारण से दूध पे मलाई जम जाती है तो आप फिर उसको ठंडा होने के बाद मिक्सी में चर्न करके उसको एक क्रीमी टेक्सचर तो दे सकते हैं। और अगर आपको ये लगे कि पकने के बाद आपका दूध पूरा क्रीमी नहीं हुआ है तो आप इसको एक बार फिर से पका सकते हैं। और अब आप देखिए मेरा दूध एकदम गाढ़ा हो गया है और ये रूम टेम्परेचर पर आ गया है। तब हम इसको आराम से स्टेपुला को छोड़ सकते हैं। और अगर एक बात मैं और बता दूं कि अगर आपको यहाँ पर भी लगे कि दूध अभी मेरा condensed milk थोड़ा पतला है तो आप इसको जब थोड़ी देर फ्रीज़ में रखेंगे ना तो भी यह बहुत गाढ़ा सा एकदम देखिए इस प्रकार का क्रीमी टेक्सचर वाला हो जाएगा। और इस condensed milk को आप फ्रीज़ में रख करके सात दिन तक आराम से या एक महीना तक रख सकते हैं। और अगर डीप फ्रीज़ कर देते हैं तो फ्रेंड्स फिर तो यह एक लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है। तो आप इसको बना करके अपनी सुविधा अनुसार फ्रीज़ में रख सकते हैं और उसके बाद जब चाहे तब इसको यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड बेल का बटन देना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। जय जिनेन्द्र।